अगर मैं आपको कहूँ कि ज़िंदगी आपको जीने का दूसरा मौका दे जिसमें आप फिर से जिंदा हो सको, वो भी सौ गुना पावर के साथ, तो क्या आप इसे अपनाएंगे? वेल, आप लोगों को तो पता नहीं, लेकिन हॉलीवुड के एक्टर vin डीजल ने इसको जरूर अपनाया है। तो मैं शिखा स्वागत करती हूँ आप सभी का मेरे channel real life of bollywood में। आज मैं आपको एक ऐसी बायो इलेक्ट्रॉनिकल चेंज टेक्नोलॉजी से सामना कराने जा रही हूँ जो आपको Amazon prime की latest movie Hollywood movie में देखने को मिलेगी। तो वीडियोस में आगे बढ़ने से पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए रेड बटन प्रेस करके, और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करना ना भूलिए। तो स्टार्ट करते हैं आज का review on Bloodshot. Bloodshot एक 2020 की अमेरिकन सुपर हीरो फिल्म है जिसको डायरेक्ट किया है डेविड विल्सन ने। इस फिल्म में एक मिलिट्री ऑफिसर के मरने के बाद उसको आरएसटी ऑपरेशन के द्वारा एक सुपर हीरो Bloodshot के रूप में वापस लाने के ऊपर है। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि ये आरएसटी है क्या, तो टेंशन मत लीजिए, मैं हूं ना बताने के लिए। आरएसटी एक राइजिंग स्पीड टेक्नोलॉजी है जिसका मकसद है यूएसए मिलिट्री में जान भरना। आरएसटी वो सब डेवलप करती है जिससे एक फौजी की ताकत बढ़ती है, जिससे वो और ज़्यादा स्ट्रॉन्गर और फास्टर बन जाते हैं। कहानी की शुरुआत एक सफल मिशन के बाद ग्रे रिंसन के घर लौटाने से शुरू होती है, जो अपनी पत्नी के साथ खुशी के पल बिता रहा होता है। लेकिन उसी दौरान रे और उसकी पत्नी गिनी के जिंदगी में एंट्री होती है मार्टिन की, जो उनको मार डालता है।
जगह कौन सी है?
ये बता दे सिपाही हो जिसे हम मौत के मुंह से वापस ला पाए, वो भी ज्यादा ताकतवर बनाकर।
लेकिन कहानी में आता है ट्विस्ट जब रे अपने आप को जिंदा पाता है, वो भी कुछ सुपरनैचुरल पावर्स के साथ, जिसमें उसका दिमाग एक कंप्यूटर की तरह काम कर रहा होता है और वो अपने आप को सौ गुना ज़्यादा और स्ट्रॉन्गर महसूस करता है। लेकिन एक सवाल जो उसके दिमाग में चल रहा होता है कि आखिर ये सब पॉसिबल है, है तो कैसे? और इन सब बातों का जवाब होता है डॉक्टर एमिल के पास, जो इंसानों को एक अलग दुनिया में ले जाने में सबसे आगे है। और इस बात का प्रूफ होता है रे के ऊपर की जाने वाली रिसर्च से। रे में एक सबसे प्रभावशाली विशेषता भी है कि उसके ब्लड सेल को छोटे मोटे कीड़ों जैसे जानवर के साथ बदल दिया गया है, जिसको निट्स बोलते हैं। और निट्स का काम है रे के शरीर पर चोट लगने पर उसको एक साथ वापस से जोड़ने का। लेकिन न्यूटन्स की भी होती है कमजोरी, जैसे हमारी बॉडीज को कैलोरीज चाहिए होती है वैसे न्यूटन्स को चाहिए होती है एनर्जी, जो सिर्फ डॉक्टर की लैब से ही सप्लाई होती है। और ये सब चीजें ही रे को अमर बनाती है, क्योंकि आप लोग उसको नहीं मार सकते जो पहले से ही मृत है। और रे के रोल में आपको नजर आएंगे vin डीजल, जो कि हॉलीवुड के एक बेहतरीन एक्टर है और इनको आपने fast and furious जैसी मूवीज में भी देखा होगा। रे के साथ साथ आपको और घायल मिलिट्री ऑफिसर भी देखने को मिलेंगे जिनको डॉक्टर हैमिल ने एक नया जीवन दिया है, जिनमें से एक है कैट। जब हमारा दिमाग काम कर रहा होता है तो अपने बीते हुए कल को छोड़कर अपने फ्यूचर को एक्सेप्ट करना थोड़ा सा मुश्किल होता है। और रे के साथ भी ये सब होता है। जब उसको याद आती है अपने बीते हुए हादसे की कुछ यादें, तो वो निकल पड़ता है अपनी पत्नी के कातिल का बदला लेने के लिए, उसको मारने के लिए। एक ऐसे एक्शन वाली फिल्म जिसमें फाइटिंग के साथ साथ सस्पेंस भी भरपूर भरा हुआ है, जो आपके दिमाग पे कुछ इस तरह कंट्रोल करती है कि आपको उस फिल्म के साथ चलने पे मजबूर कर देती है और आधे रास्ते पे चलने के बाद आपको एक सस्पेंस का ऐसा फ्लेवर देखने को मिलता है जिसको देख को आपको डेफिनेटली मजा आने वाला है। कोई भी चीज कितनी भी शक्तिशाली क्यों ना हो, लेकिन उसकी कोई ना कोई कमजोरी तो जरूर होती है और रे भी ये बात भूल जाता है कि वो अब नॉर्मल इंसान नहीं बल्कि डॉक्टर के हाथों की कठपुतली है, जिसका रिमोट कंट्रोल डॉक्टर के हाथों में है और वो उसको एक हथियार की तरह इस्तेमाल कर रहे हैं। जिन लोगों को एक्शन फुल ऑन सस्पेंस वाली हॉलीवुड मूवी पसंद है वो लोग इस मूवी को एंजॉय कर सकते हैं। इस मूवी को देखने के लिए आप लोगों को करीब करीब दो घंटे निकालने होंगे और लगाने होंगे Amazon prime के ऊपर। और टेंशन की भी कोई बात नहीं, ये मूवी आपको हिंदी इंग्लिश दोनों में अवेलेबल मिलेगी। अंत में आपको देखना है कि क्या रे अपने अतीत को याद करते हुए अपनी एक पहचान बना पाएगा या फिर वो डॉक्टर के हाथों की कठपुतली बन के रह जाएगा और एक हथियार की तरह इस्तेमाल होता रहेगा, या फिर इन सबसे अलग कुछ ऐसे राज आने बाकी हैं जो भी अब तक हमारे सामने आए नहीं है। तो वीडियो के सस्पेंस को बनाए रखते हुए करते हैं आज की वीडियो को एंड। आपसे मिलेंगे अगली वीडियो में। जाने से पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए रेड बटन प्रेस करके, और मेरी वीडियो को लाइक करना भी ना भूलिए। Take care, bye bye, thank you for watching my video.